Welcome parents. दोस्तों, ये एक, अ, मदर हैं जिन्होंने अपनी प्रॉब्लम शेयर करी है मेरे जो इंस्टा मेरा जो अकाउंट है उस पर, और, अ, मुझे लग रहा है कि ये मैं आप लोगों के सामने इनकी प्रॉब्लम रखूं क्योंकि इससे कोई एक बहुत अच्छा एक मैसेज आप लोगों को मिलेगा। तो मैं इनका जो इन्होंने, अ, लिखा है वो मैं आपको पढ़ करके बताता हूँ। Hello sir, I am Nidhi from Surat, Gujarat से हैं ये, और इन्होंने कहा है कि मेरी बच्ची 1 साल की है, उसे बार-बार लूज मोशंस हो जाते हैं, कई बार दवाई ली, होम रेमेडीज़ भी ट्राई किया, लेकिन ठीक हो जाने के बाद वापस कुछ दिनों बाद फिर से हो जाते हैं। और दूसरी प्रॉब्लम, दो प्रॉब्लम शेयर करी है, पहली लूज मोशंस की है, दूसरी प्रॉब्लम ये है कि वो खाना नहीं खाती। उसके लिए मैं बहुत अलग-अलग खाना बनाती हूँ लेकिन मुंह से बाहर निकाल देती है। अगर मोबाइल दिखाऊं तो थोड़ा बहुत देखते देखते खा लेती है। अब क्या करूं, मुझे उसे मोबाइल नहीं दिखाना है, कई बार पूरा दिन कुछ नहीं खाती है, प्लीज़ सजेस्ट मी। तो दोस्तों, इन्होंने दो प्रॉब्लम शेयर करी। पहली उन्होंने कहा कि बच्चे को लूज मोशंस बार-बार हो रहे हैं और दूसरा बच्चा कुछ भी नहीं खाता है, ठीक है ना, जो भी उनको कुछ मोबाइल दिखाने के बाद ही खाएगा, अदरवाइज नहीं खाता है। तो मैंने इनको रिप्लाई किया था कि आप बच्चे का बर्थ वेट और अभी का वेट मुझे बताइए, प्रेजेंट वेट। उनका जो मैसेज आया कि बर्थ वेट जो है वो था उस बच्चे का 2.75 केजी और प्रेजेंट वेट जो है वो 9.3 केजी। तो दोस्तों, अब आप खुद ही सोचिए, बच्ची 1 साल की है और उसका वजन है 9.3 केजी, जो बिल्कुल शानदार वजन है। अब आप मुझे ये ज़रा समझाइए कि यदि बच्चा कुछ भी नहीं खाता है तो उसका वेट प्रॉपर कैसे है। मैंने जो ज़्यादातर केसेज में देखा है, सबसे बड़ी समस्या यहीं पर ही आती है कि मदर्स जो हैं या जो भी बच्चे का ध्यान रख रहा है, उन्हें लग रहा है कि बच्चा कुछ नहीं खा रहा है, जबकि हकीकत में बच्चे को डेली जितनी कैलोरीज चाहिए वो कैलोरीज बच्चा अपनी ले रहा है, और वो डेली अपनी कैलोरीज जितनी चाहिए उसको ले रहा है, तभी उसका वजन जो है वो उसके सही जगह पर बैठ रहा है। अब यहाँ पर इन बच्चों के साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि ये कई बार डेली अपनी कैलोरीज नहीं लेकर के 1-2 दिन नहीं खाएंगे, उसके बाद 2-3 दिन अच्छा खा लेते हैं। मैंने अपने पहले के वीडियोज में भी आपके साथ शेयर किया था कि आप बजाय ये देखने के कि बच्चा रोज़ खा रहा है कि नहीं खा रहा, आप उसे वीकली उसका एक चार्ट बनाइए। सप्ताह का चार्ट बनाएंगे तो आपके सामने निकल के आ जाएगा कि हाँ, बच्चा जो है वो अपनी कैलोरीज को ले रहा है। दूसरा, आपको कोई भी शक है तो आप बच्चों का जो ग्रोथ चार्ट है, मैंने आपको पहले भी समझाया है, आप डाउनलोड कर सकते हैं WHO की साइट पे जा करके, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, कि BABY GROWTH CHART जो है उसके ऊपर आप अपने बच्चे का वेट डालिए, आपको दिख जाएगा कि हाँ, हमारा बच्चा, अ, लोअर कैटेगरी में तो नहीं जा रहा है।
तो यहाँ पर जो इन्होंने एक समस्या बताई थी कि कुछ नहीं खा रहा, तो वो तो मुझे लगता नहीं है, क्योंकि बच्चा अपनी कैलोरीज ले रहा है बराबर, उसका वेट सही जगह के ऊपर फिट हो रहा है। तो यहाँ पर मदर का ही एक एक्साइटमेंट रहता है कि मैं उसे ज़्यादा से ज़्यादा खिलाऊं, तो शायद यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है। मेरा आपको कहना यही है निधि जी कि यदि आप जो भी बच्चे को खाना दे रहे हैं, आपका काम है एज ए पेरेंट, आपका काम है उसे एक न्यूट्रिशियस डाइट जो है वो उसे ऑफर करना। बच्चा खा रहा है नहीं खा रहा है, उसका खाने का मन नहीं है, उस पर छोड़ दीजिए आप, ज़बरदस्ती मत खिल, मत खिलाइए उसे, या ऐसे साधनों का उपयोग मत करें जो उसके लिए गलत हैं। जैसे हमने मोबाइल की बात करी थी कि आप मोबाइल में उसे बिजी कर देंगे, वो अपनी भूख भूल जाएगा और खा लेगा, आपको लगेगा कि चलो बहुत अच्छा हो रहा है। तो ऐसा कुछ नहीं कीजिए। आपका बच्चा मुझे ठीक लग रहा है तो आपका काम as a parent, as a mother, आपका काम है कि उसे वेल न्यूट्रिशियस डाइट जिसमें अच्छे आयरन है, विटामिन्स हैं। बार बार कहता हूं कि आप जो भी चीज़ बच्चे को खिला रहे हैं उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए कि हाँ मेरा बच्चा ये चीज़ खा रहा है, पनीर मैं दे रही हूँ तो मेरे बच्चे को उससे क्या क्या मिलेगा, क्या कैल्शियम मिल रहा है, विटामिन मिल रहा है, या मैं उसे अगर एप्पल खिला रही हूँ तो इसके फ़ायदे क्या हैं। आप जो भी चीज़ बच्चे को ऑफर कर रहे हैं उससे पहले उसे थोड़ा रीड कीजिए, उसे पढ़िए थोड़ा सा, तब जा कर के आपको उसके अंदर फ़ायदा मिलेगा, आपको भी और आपके बच्चे को भी। दूसरी प्रॉब्लम जो आपने शेयर करी है लूज मोशंस, तो देखिए वो तो यदि बच्चा सामने है, एग्जामिनेशन की ज़रूरत रहती है, उसके ऊपर मैं ज़्यादा कमेंट नहीं कर पाऊँगा। कुछ जो बीमारियों से रिलेटेड आपकी क्वेरीज होती हैं वहाँ पर मेरी आपसे सजेशन है कि प्लीज़ ना ही पोस्ट करें, क्योंकि ऐसी स्थिति में बच्चे का सामने होना ज़रूरी है, उसको एग्जामिनेशन ज़रूरी है, एक डिटेल्ड हिस्ट्री चाहिए उसके लिए। न्यूट्रिशन वाली जो बात है, मैं आप सभी से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, जितने भी पेरेंट्स मुझे देख रहे हैं, आप लोग हेल्दी बेबी चाहिए या हैवी बेबी चाहिए? क्योंकि ज़्यादातर मैं ये देख रहा हूँ कि हर व्यक्ति ये चाह रहा है, हर पेरेंट ये चाह रहे हैं कि बच्चे को फुला दें, बच्चे का वजन बढ़ा दें, बच्चे को मोटा कर दें। तो प्लीज़ इस चीज़ से बाहर निकलिए। ये वाली जो थिंकिंग है इससे आप थोड़ा सा बाहर आइए। आप सिर्फ इतना देखें कि मेरा बच्चा जो है, जो खाएगा, चाहे वो कम मात्रा में खा रहा है, लेकिन जो खाएगा वो वेल न्यूट्रिशियस रहेगा, बैलेंस डाइट रहेगी। आपको सब चीज़ों का प्रोपोर्शन, प्रोटीन जा रहा है, कैल्शियम जा रहा है, आयरन, बार बार आयरन की इंपॉर्टेंस बता देता हूँ। छः महीने से दो साल के बीच ज़्यादातर बच्चे हम लोग एनीमिक देख रहे हैं। कारण क्योंकि आयरन की इंपॉर्टेंस का पता नहीं होता है। मेरे बहुत से वीडियोज़ हैं इसके ऊपर, आप देख सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि आपका बच्चा खाना नहीं खा रहा है। हाँ, ये समझ सकता हूँ कि आप बहुत मन से बनाती हैं जब मदर अपना, और उसके बाद बेबी नहीं लेता है तो दुख होता है, लेकिन उसका अपना टाइम है, उसे बहुत कम हो सकता है, उसे एक या दो स्पून चाहिए। आप चाहते हैं कि उस पूरी की पूरी कटोरी ख़त्म करना, तो ऐसा संभव नहीं हो पाता है।
तो बच्चे की जो एपेटाइट है उसका रिगार्ड कीजिए, उसका रिगार्ड कीजिए। वो जितना खा रहा है, जब खा रहा है, खाने दीजिए। फोकस ये रखिए कि हाँ ठीक है, टाइम टू टाइम आपने उसका वेट एंड हाइट आप उसके पैरामीटर्स ले रहे हैं और वो ग्रोथ चार्ट पर फिट बैठ रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता निधि जी कि भूख से लेकर के आपके बच्चे को कोई बड़ी समस्या है। तो मेरे विचार से आप बस डाइट उसकी अच्छी रखिए, डिफरेंट जो आपके vitamins, minerals, proteins, macronutrients, micronutrients, इन सब का ध्यान रखिए। और दोस्तों आपको मुझसे कोई क्वेरी आप शेयर करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा वाला जो मेरा अकाउंट है उसके ऊपर पहले मुझे फॉलो करें और वहाँ पर आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको एक इन्फॉर्मे-, इन्फॉर्मेशन मिली होगी। बच्चे को ज़्यादा और ज़बरदस्ती खिलाने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.